70 से 80 अटेम्प्ट कर लेता हूं, how to increase. Pawan, actual exam में आप 80 से भी ज्यादा अटेम्प्ट कर पाएंगे। आप अपनी एक्यूरेसी का ख्याल रखिए। मान लिया Actual Exam आप देने जा रहे हो, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं, अगर आप 70 से 80 यहां कर रहे हो, वहां 85 क्रॉस कर जाओगे, पेपर बैलेंस आएगा। 85 में अगर आपका एरर परसेंटेज कम होगा तो आप ठीक ठाक स्कोर कर लोगे एग्जाम में, डिसेंट स्कोर कर लोगे। तो बहुत ज्यादा पेन और पैनिक क्रिएट मत करिए अपने ऊपर। आपको बस ये देखना है कि मेरा जो स्तर है उससे खराब परफॉर्म मैं ना करूं। अब आप ये मत सोचो कि मेरा स्तर 200 बटा 200 वाला है, Mock में नंबर तुम्हारे आ नहीं रहे 200 बटा 200, Mock में नंबर तुम बहुत खराब लेके आ रहे हो, तो खराब इन द सेंस मतलब कम आ रहे हैं 200 200 का कंपैरिजन में, तो उसके कंपैरिजन में अपने आप को खराब मत बोलो, उससे कंपेयर ही मत करो अपने आप को। तुम देखो मैं ये हूं आज की डेट में कि मैं एग्जाम में 70 से 80 अटेम्प्ट करता हूं, मेरे इतने मार्क्स आते हैं, पेपर बैलेंस आएगा, पेपर बैलेंस आएगा तो मैं डेफिनेटली ज्यादा अटेम्प्ट करूंगा और मेरी एक्यूरेसी ठीक ठाक रहेगी तो मैं अच्छा स्कोर करूंगा। अपने आप को वो कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर दो कि तुम अच्छा परफॉर्म कर पाओ, उतना दबाव आपके ऊपर ना रहे कि आप परफॉर्म ही ना कर पाओ, सिर्फ खुद पे फोकस कर सकते हो। तो अपना बेस्ट देने की कोशिश करनी है आपको एग्जाम में। तो उस कंप्यूटर पे जाके तुम अपना सोचो कि मैं कैसे बेहतर से बेहतर कर पाऊं। उसके लिए जैसे समंदर में मैंने बोला ना, समंदर नहीं बोलना चाहिए, स्विमिंग पूल में अपनी बॉडी को आप हल्का छोड़ दो, then you float. Similarly आप थोड़ा अपने आप को हल्का करो, अपना मन थोड़ा हल्का करो, बहुत भार से अपने आप को मत लाद लो आज ही कि यार मेरे नंबर नहीं आ रहे, मेरा क्या होगा। अब देखो जो भी आ रहे हैं एग्जाम में, यार पेपर आएगा, फेवरेबल पेपर आ गया, होता है कितने टॉपर्स ने बोला कि उनका पेपर फेवरेबल आ गया, उनके पढ़े हुए सवाल आ गए, तो you never know कि वो दिन कैसा होगा। लेकिन अभी से हार के जाओगे लूजर माइंडसेट से, तुमसे वहां आसान सवाल भी ना निकलेंगे, इतना लिख लो मुझसे। तो डरो नहीं, लड़ो अंत तक, अपना बेस्ट करने की कोशिश करनी है आपको। तो अपना माइंडसेट सुधारिए, रोजाना अपने आप को यह मैसेज देना है कि मैं जितनी भी तैयारी मेरी है उस तैयारी के हिसाब से मुझे अंडर परफॉर्म नहीं करना है, या तो उससे बेहतर ही परफॉर्म करने की मैं कोशिश करूंगा। तो अपने ऊपर कोई दबाव मत डालिए, जो है वो है, जो होगा देखेंगे, ठीक है।